नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत हैं हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथी बेल आइकोन को जरूर दबाए जिससे की हमारे सब्वी वीडियो की नॉटिपिकेशन मिले आपको सबसे पहले अखरोट जिसमें कार्बोहाइडरेट, प्रोटीन, वसा, कैलोरीट, कैल्शियम, विटैमिन यो विटैमिन B6 अधिक मातरा में पाय जाते हैं यह आईरन, मैगनेशियम, फॉसफोरस, पोटैशियम, सोडियम, जिंग, कॉपर, मैगनेज, सेलेनियम, विटैमिन C, थिय विटैमिन, नियसीन, पेथोट्निनिक एसिड, फोलेट, विटैमिन B12 और विटैमिन A जैसे जरूरी तत्वप पाय जाते हैं और हर किसी को अकरोट का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि यह कई तरह से हमारे शरीट के लिए बहुती फाइदेबन हैं लेकिन दिक्कत यह है कि लोग नहीं जानते कि उन्हें अकरोट कब खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए और कितना खाना चाहिए, इसलिए आज हम आपको यह बताने वाले हैं अकरोट क्यू खाने चाहिए जैसा कि हमने आपको बताया कि अक्रोड कार्बोहड़र्ड प्रोटीन वसा कैलोजिस, कैल्शियम, विटैमिन B6, विटैमिन E अधिक मातरा में पाय जाते हैं अक्रोड, आइरन, मैगनिस, फॉस्फरस, पोटेशियम, सोडियम, जिंक, कॉपर, मैगनिस, सेलिनियम, विटैमिन C, थियामिन, राइबोफ्लोरीन, नियासिन, फोलिक, विटैमिन A, विटैमिन B2 जैसे जरूरी पोशन तक्त्व से भरा होता है इसलिए यह हड्डियों को मजबूती प्रदन करता है हमारी तौचा के लिए लाबदायक होता है और यह हमारे पाचन तंत्रों को भी ठीक करता है मदुमिया, कैंसर को रोकने, सुजन से लड़ने और तौचा और बालों को सुस्तर रखने के लिए साथ ही वजन नियंद्रित करने के लिए भी बहुती लाबदायक होता है इसलिए अक्रोट का सेवन आपको जरूर करना चाहिए अक्रोट का अपकानी चाहिए अक्रोट को आप किसी भी समय खा सकते हैं जब आपको दिन में भूख लगे तो आप अख्रोट का सेवन करें और इसका सेवन अन्य चीजों के साथ भी कर सकते हैं जैसे कि केले या दही में तीन अख्रोट क्रश कर मिलाएं और गाड़ा मिश्रन बना कर इसका सेवन करें इसके अलावा आप अखरोट का सेवन सलात के साथ मिला कर करें और सलात को अधिक पोशन युक्त बनाएं अखरोट को कैरेमल, मिश्टित सलात, किश्मिश, मश्रूम, पास्ता आधी के साथ मिला कर भी सेवन कर सकते हैं नियमे तुरूप से अखरोट खाने से आपको अखरोट का सबसे ज़्यादा फाइदा मिलता है एक दिन में कितने अखरोट खानी चाहिए अगर आप एक स्वस्ता और तंदूरस शरीर चाहते है तो आपको रोजा ना तीन से चार अखरोट का सेवन करना चाहिए जिस से दिन भर के लिए आपके शरीर को अच्छी उरजा मिलती है और इसके विटेमिन और मिनेरस आपके शरीर को पोशन देने में मदद करते हैं झाल, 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 झाल